नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
स्कूल बसों को मिले एंबुलेंस की तरह रास्ता, Cm Hemant. मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा कि गर्मी के दिनों में स्कूल बसें जब जाम में फंसती है तो बच्चों के बारे में सोचकर चिंता होती है। ऐसे में स्कूल बसों को एंबुलेंस की तरह रास्ता मिलनी चाहिए। सरकार ऐसी व्यवस्था पर विचार कर रही है ताकि स्कूल बसों को जाम से निकाला जा सके। जल्द ही इस पर फैसला लिया जाएगा। इसके लिए ट्रैफिक जवानों को निर्देशित किया जाएगा। उक्त बातें मुख्यमंत्री शुक्रवार को संत जेवियर्स स्कूल डोरंडा के डायमंड जुबली समारोह के समापन अवसर पर आयोजित कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि बोल रहे थे। मुख्यमंत्री ने आम लोगों से भी अपील की है कि बच्चों का ख्याल रखते हुए वह पहले स्कूल बसों को जाम से निकालने के लिए रास्ता दे। उन्होंने कहा कि रातों रात ग्रीन कॉरिडोर नहीं बनाया जा सकता है, लेकिन यदि सरकार और आम लोग मिलकर इस विषय में सोचे तो बच्चों को घंटों जाम में फंसने से मुक्त मिल सकती है। लालू यादव को मिली सशर्त जमानत। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस अपरेश कुमार सिंह की अदालत में चारा घोटाला के सबसे बड़े मामले में सजायाफ्ता बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और राजद सुप्रीमो लालू यादव की ओर से दायर जमानत याचिका पर सुनवाई हुई। अदालत ने प्रार्थी और सीबीआई का पक्ष सुनने के बाद लालू यादव को जमानत दे दी है। अदालत ने लालू यादव को शर्त के साथ जमानत की सुविधा दी। अदालत ने 10 लाख रुपए जुर्माना की राशि जमा करने व एक लाख के बंधन पत्र पर जमानत की सुविधा प्रदान की है। स्कूली बसों में सुरक्षित नहीं बच्चे। लालपुर चौक के निकट बुधवार को स्कूल बस में आग लगने की घटना के बाद विद्यार्थियों की सुरक्षा पर फिर सवाल उठने लगे हैं। बताया जा रहा है कि इसमें सवार बच्चे बाल बाल बच गए, क्योंकि सभी घटना के कुछ देर पहले ही उतर चुके थे। इधर हादसे के बाद परिवहन विभाग ने गुरुवार को जांच अभियान चलाया। डीटीओ प्रवीण कुमार प्रकाश के नेतृत्व में सहजानंद चौक के पास लगभग दो घंटे तक 48 स्कूल बसों की जांच हुई। जांच के दौरान इस बसों में भारी अनियमितता पाई गई। जांच के दौरान जैसे ही डीटीओ एक स्कूल बस में प्रवेश किए, विद्यार्थियों ने एक स्वर में कहा, सर बस बहुत हिचकोले मारती है। किसान पाठशाला का जिम्मा किसानों को, Cm Hemant. मुख्यमंत्री ने कहा कि किसान पाठशाला के संचालन का जिम्मा प्रोग्रेसिव किसानों को देने की दिशा में कार्य योजना बनाए। किसान पाठशाला के जरिए बीज और अन्य कृषि सामग्री उपलब्ध कराने की दिशा में भी पहल की जानी चाहिए। वर्तमान में सत्रह किसान पाठशाला खोले गए हैं, जबकि इस वित्तीय वर्ष में पचास किसान पाठशाला खोलने का लक्ष्य है। मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना की समीक्षा करते हुए कहा कि गांव में पशुओं के पालन का जिम्मा पशु मित्रों अथवा चरवाहों को देने के लिए कार्य योजना बनाए, उन्हें प्रोत्साहन राशि दे तथा इनकी नियमित निगरानी की जाए।
अवैध कोयला खदान में फंसे 50 लोग सुरक्षित निकले। Jharkhand के धनबाद जिले के चिरकुंडा थाना एवं पंचायत ओपी की सीमा पर स्थित डुमरी जोड़ में गुरुवार की सुबह करीब साढ़े आठ बजे अवैध कोयला खनन के लिए किए गए विस्फोट से गुरुवार को चांस बाबू डंगाल ग्रामीण सड़क धंस गई थी। इसमें 50 से भी अधिक लोग फंसे होने की आशंका थी, लेकिन ये सभी सुरक्षित निकाल लिए गए हैं। बता दें, नौ घंटे बाद बिजली की आपूर्ति दोबारा शुरू कर दी गई है। मौके पर स्थानीय विधायक अपर्णा सेन गुप्त भी पहुँची है और जानकारी ले रही है। Jharkhand के मेधावी छात्रों को ग्यारहवीं से नहीं मिल पाएगी छात्रवृत्ति। Jharkhand के दसवीं के छात्रों को अगली कक्षा के लिए मिलने वाले छात्रवृत्ति पर ग्रहण लग चुका है। राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा की परीक्षा के लिए राज्य भर से दसवीं के छात्रों ने आवेदन दिया था, लेकिन करीब चार माह गुजर जाने के बाद भी इनकी परीक्षा 16 जनवरी को समय पर नहीं हो सकी। राज्य के करीब सात हज़ार छात्र छात्राएँ परीक्षा के इंतजार में हैं, जबकि वह ग्यारहवीं में नामांकन प्रक्रिया भी शुरू हो चुकी है। ऐसे में परीक्षा नहीं होने के बाद मेधावी छात्रों को मिलने वाले छात्रवृत्ति पर ही प्रश्न चिन्ह लग गया है। जेजेएमपी सुप्रीमो के भाई समेत दो गिरफ्तार। लातेहार सदर थाना क्षेत्र के तरवाडीह पंचायत से लातेहार पुलिस ने जेजेएमपी उग्रवादी संगठन के सुप्रीमो पप्पू लोहरा के भाई जलेश्वर लोहरा व रविंद्र लोहरा समेत दो को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। पुलिस निरीक्षक सह थाना प्रभारी अमित कुमार गुप्ता ने बताया कि पुलिस अधीक्षक अंजनी अंजन को गुप्त सूचना मिली थी कि त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में जेजेएमपी उग्रवादी संगठन के सुप्रीमो पप्पू लोहरा के भाई सह तरवाडीह पंचायत के पूर्व मुखिया जलेश्वर लोहरा अपनी पत्नी को चुनाव मैदान में उतार कर लोगों से इस पंचायत से दूसरे प्रत्याशी का नामांकन नहीं करने पर दबाव बना रहे हैं। कोडरमा स्टेशन पर चार मासूम को किया गया रेस्क्यू। बाल तस्करी के लिए दिल्ली ले जा रहे चार बच्चों को कोडरमा स्टेशन पर रेस्क्यू कर लिया गया है। इस मामले में एक दलाल को भी गिरफ्तार किया गया है। चारों बच्चों और दलाल गिरिडीह जिले के लोकाई नयनपुर थाना क्षेत्र के रहने वाले बताए जाते हैं। इन्हें दिल्ली में होटलों में काम दिलाने के नाम पर ले जाया जा रहा था। सीबीएसई बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए सिलेबस जारी। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई बोर्ड परीक्षा 2022-23 कक्षा 10-12 के छात्रों के लिए जारी किया गया है। बता दें, संशोधित पाठ्यक्रम में इस वर्ष प्रमुख विषयों के लिए और कटौती देखी गई है। बोर्ड ने इस वर्ष के लिए भी अध्यायों की मात्रा को सीमित रखने का निर्णय लिया है। इसके अलावा सीबीएसई पाठ्यक्रमों को शर्तों में विभाजित नहीं किया गया, जो कि टर्म वाइज बोर्ड परीक्षा के उलट होने और मार्च में एकल बोर्ड परीक्षा की वापसी का संकेत देता है।
शिक्षकों के वेतन के लिए चार सौ सतहत्तर करोड़ रुपया जारी। माध्यमिक शिक्षा निदेशालय ने सभी कोटि के माध्यमिक विद्यालयों एवं प्लस टू स्कूलों के शिक्षकों एवं अन्य कर्मियों के वेतन के लिए चार सौ सतहत्तर पॉइंट दो ज़ीरो करोड़ रुपए जारी कर दिए हैं। इनमें तीन सौ छियासठ पॉइंट पाँच एक करोड़ रुपए माध्यमिक एवं एक सौ दस पॉइंट छः नौ करोड़ रुपए प्लस टू स्कूलों के लिए जारी किए गए हैं। इस राशि से चालू वित्तीय वर्ष में वेतन का भुगतान होगा। Ranchi, धनबाद, रामगढ़, जमशेदपुर, हजारीबाग में आंधी और पानी। राजधानी Ranchi समेत आसपास के जिलों में गर्मी से राहत मिलने की उम्मीद है। मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi ने पूर्वानुमान जारी करते हुए दो से चार डिग्री सेल्सियस तक गिरावट दर्ज का संकेत दिया है। हालाँकि 22 अप्रैल के तीन दिनों बाद दोबारा चार डिग्री सेल्सियस तक बढ़ोतरी की संभावना भी जताई है। बता दें, लगातार बदलते मौसम में हमें अपनी सेहत और पेड़ पौधे का भी ख्याल रखना होगा। Jharkhand में पहली बार साइंस फ़िल्म फेस्टिवल का आयोजन। Jharkhand में पहली बार साइंस फ़िल्म फेस्टिवल का आयोजन किया जा रहा है। लोहरदगा ज़िले के शीला अग्रवाल सरस्वती विद्या मंदिर में उनतीस अप्रैल से साइंस फ़िल्म फेस्टिवल की शुरुआत होगी और एक मई को इसका समापन होगा। तीन दिनों तक चलने वाले इस साइंस फ़िल्म फेस्टिवल में कुल 45 फ़िल्में दिखाई जाएगी। बता दें, साइंस फॉर सोसाइटी Jharkhand की ओर से इसका आयोजन किया जा रहा है। अवैध खदान धंसने मामले में डीसी ने दिया एफआईआर का आदेश। Jharkhand के धनबाद ज़िले के निरसा के डुमरी जोड़ा में अवैध खदान धंसने और लोगों के फंसे होने की आशंका के बीच दूसरे दिन शुक्रवार को उपायुक्त संदीप सिंह मौके पर पहुँचे और बीसीसीएल सीवी एरिया के जीएम अपूर्व दत्ता को इसमें शामिल लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने का आदेश दिया। विधायक और अपर्णा सेन गुप्त के बाद बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश भी घटनास्थल पर पहुँचे और हेमंत सोरेन सरकार पर गंभीर आरोप लगाया। आपको बता दें कि इसमें फंसे लोग सुरक्षित निकल गए हैं। जेएसएससी ने रद्द किए छप्पन हज़ार आवेदन। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने डिप्लोमा स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के छप्पन हज़ार तीन सौ चौदह आवेदन रद्द कर दिए हैं। इसमें से पचपन हज़ार से अधिक आवेदन उन उम्मीदवारों के हैं जिन्होंने परीक्षा शुल्क जमा नहीं किए हैं। बता दें कि इस प्रतियोगिता परीक्षा के लिए इस साल सात फरवरी से आठ मार्च तक ऑनलाइन आवेदन भरे गए थे। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने डिप्लोमा स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा में शामिल होने के लिए ऑनलाइन आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों में छप्पन हज़ार तीन सौ चौदह आवेदन रद्द कर दिए हैं।
बन्ना गुप्ता को बर्खास्त करा के ही दम लेंगे सरजू राय। कोविड प्रोत्साहन घोटाला राशि को लेकर राज्य के सियासी गलियारे में उठा तूफान थमने का नाम नहीं ले रहा है। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता द्वारा केस करने की धमकी के बावजूद पूर्व मंत्री और विधायक सरजू राय कदम वापस खींचने को तैयार नहीं हैं। विधानसभा कमेटी के दौरे पर फिलहाल उत्तर पूर्व के राज्यों का भ्रमण कर रहे सरजू राय ने शुक्रवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को प्रेषित पत्र में आरोप लगाया कि मंत्री बन्ना गुप्ता पूरे घटना पर पर्दा डालने के लिए संदिग्ध एवं षड्यंत्रकारी गतिविधियों में लग गए हैं। एक बार फिर पावर में लौटेंगे एडीजी अनुराग गुप्ता। Jharkhand पुलिस के तेज तर्रार एडीजी अनुराग गुप्ता जल्द ही एक बार फिर पावर में लौटेंगे। Jharkhand के निलंबित एडीजी अनुराग गुप्ता आईपीएस को कैट सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल से राहत मिली है। कैट ने राज्य सरकार को उनके निलंबन वापस लेने का आदेश दिया है। नियमानुसार दो साल से अधिक समय तक किसी अधिकारी को निलंबित नहीं रखा जा सकता। बता दें, भ्रष्टाचार के आरोप में एडीजी अनुराग गुप्ता पिछले 26 माह से निलंबित चल रहे हैं। रेलवे ने रवि किशन की शूटिंग रोकी। रेलवे विभाग द्वारा हिंदी फिल्म वर्चस्व की शूटिंग की अनुमति नहीं मिलने से फिल्म स्टार सह भाजपा सांसद रवि किशन को निराशा हाथ लगी। शुक्रवार को Jharkhand के भुरकुंडा रेलवे स्टेशन व कोयला साइडिंग में फिल्म का दृश्य फिल्माना था। अपनी पूरी टीम के साथ फिल्म के अभिनेता रवि किशन भुरकुंडा पहुँचे थे। फिल्म के पहले दृश्य रवि किशन को रेलवे स्टेशन व साइडिंग में एम्बेसडर कार से प्रवेश करने का था। कार में बैठकर जो ही अभिनेता साइडिंग पहुँचे तो आरपीएफ बरकाखाना रेलवे की टीम ने फिल्म की शूटिंग करने से उन्हें रोक दिया। Jharkhand में कोरोना जांच गति धीमी। Jharkhand में वर्तमान में प्रतिदिन सात से आठ हजार सैंपल की ही जांच हो रही है। ऐसे में यह आशंका जताई जा रही है कि इस कारण भी केस नहीं मिल रहे। बता दें कि जब कोरोना के अधिक मामले मिल रहे थे तब राज्य में तीस से पचास हजार सैंपल तक की जांच हो रही थी। जानकारों का कहना है कि वर्तमान में जब सभी चीज़ें खुल गई हैं तो राज्य सरकार को जांच की संख्या बढ़ानी चाहिए। खासकर स्कूल, कॉलेजों, कार्यालयों, हवाई अड्डा, रेलवे स्टेशन आदि में अनिवार्य रूप से कोरोना की जांच होनी चाहिए। गर्मी और बढ़ी तो स्कूल बंद करने पर विचार, Cm Hemant. मुख्यमंत्री ने कहा है कि यदि गर्मी और बढ़ती है तो सरकार स्कूलों को बंद करने पर फैसला ले सकती है। उन्होंने कहा कि इस संबंध में विचार किया जा रहा है। विभागीय अधिकारियों से भी इस संबंध में चर्चा की जा रही है। मुख्यमंत्री ने कहा कि कोरोना काल के लगभग दो साल बाद शिक्षा व्यवस्था पटरी पर लौट रही है। इसके बावजूद बच्चों की सेहत और सुरक्षा सरकार की प्राथमिकता है। उन्होंने कहा कि भीषण गर्मी से हर कोई परेशान है, छोटे बच्चों को तो और भी समस्या हो सकती है।
सहायक प्रोफेसरों की नियुक्ति मामले में फाइल पेश करने का निर्देश। सहायक प्रोफेसरों की नियुक्ति नियमावली की फाइल कोर्ट में पेश करने के लिए हाई कोर्ट ने सरकार को तीन सप्ताह का समय दिया है। इस मामले की सुनवाई अब अगले माह होगी। गुरुवार को मामले की सुनवाई के दौरान सरकार ने फाइल पेश करने के लिए तीन सप्ताह का समय देने का आग्रह किया था, जिसे chief justice doctor Ravi Ranjan और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत ने मंजूर कर लिया है। मिड डे मील के लिए 136.33 करोड़ का आवंटन। राज्य के सभी जिलों के लिए मिड डे मील योजना के क्रियान्वयन के लिए कुकिंग कॉस्ट की राशि आवंटित कर दी गई है। इस संबंध में Jharkhand राज्य मध्याह्न भोजन प्राधिकरण की निदेशक किरण कुमारी पासी की ओर से सभी उपायुक्तों सह स्टीयरिंग सह मॉनिटरिंग कमेटी के अध्यक्ष और सभी जिला शिक्षा अधीक्षक को पत्र जारी कर दिया गया है। पत्र के माध्यम से कहा गया है कि वित्तीय वर्ष 2022-23 की पहली तिमाही का कुल कार्य दिवस पचपन दिन के लिए सभी जिलों को कुकिंग कास्ट में पोर्टल आधारित राशि आवंटित कर दी गई है। सभी जिलों को कुल एक सौ छत्तीस पॉइंट तीन तीन करोड़ का आवंटन किया गया है। खाद की कालाबाजारी हर हाल में रोके Cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने प्रोजेक्ट भवन में कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग की उच्च स्तरीय समीक्षा के दौरान अधिकारियों को हर हाल में खाद की कालाबाजारी को रोकने का निर्देश दिया। उन्होंने स्पष्ट कहा कि किसान को खाद की किल्लत नहीं होनी चाहिए, इसके लिए पुख्ता व्यवस्था करें। उन्होंने खाद वितरण के लिए नए लाइसेंस जारी करने के निर्देश दिए। खाद वितरकों की संख्या बढ़ाने से किसानों को सुगमता से खाद मिल सकेगा। बता दें, इस मौके पर Cm Hemant ने कृषि विभाग के सिंगल विंडो सिस्टम का ऑनलाइन उद्घाटन किया। मीडिया के सवाल पर भड़के Cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन विधायक नीरा यादव की बेटी की शादी में शरीक होने Kodarma पहुंचे। इस दौरान मीडिया के सवाल पर सीएम भड़क गए। उन्होंने मीडिया के सवाल का जवाब अपने सवालों से दिया। दरअसल जब उनसे ईडी जांच के आदेश से जुड़े सवाल पूछे गए तो सीएम भड़कते हुए मीडिया कर्मियों से पूछा, क्या आप वहां मौजूद थे? आपने बहस सुनी? उन्होंने कहा कि मैं कोई वकील नहीं हूं, इसका जवाब वकील देंगे। Cm Hemant सोरेन ने मीडिया कर्मियों को नसीहत देते हुए कहा कि सच्चाई का पता लगाकर सवाल करना चाहिए। आप लोग फोटोकॉपी मशीन नहीं हैं, कोई कुछ बोल दिया छाप दिए, रिसर्च कर सच्चाई लिखिए। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.